नकेंद्र भाराय त्रिलोच नाए बसमाद नाए महिश्वाद स्वागत आपका मेरे चैनल कॉमर्स गुरूजी पर और पिछली वीडियो में हमने कोर्षन नमबर 16 तक कोर्षन कर लिए थे आज हम करने वाले कोर्षन नमबर 17A से ठीक है ना तो कोर्षन नमबर 17A देखेंगे कोर्षन नमबर 17A में कह रहा है कि तीन पार्टनर है एक्वल 17A P Q और R तीन पार्टनर है बराबर तो रेशियो 1 रेशियो 1 रेशियो 1 होगा गुडविल जो अल्रेडी अपियर है वो 4 लाग की है तो इसको मालम आप लोग को क्या करना है यह सम्में बढ़ेगी P's Capital Account Debit Q's Capital Account Debit R's Capital Account Debit To Goodwill ठीक है कितनी है गुडविल 4 लाग इस 4 लाग को आप 3 हिस्सों में कर लोगे और वो आप यहाप बाढ़ दो यह तो लोगी पहली उसके बाद कहरा है कि R रिटायर हो रहा है और R के रिटायर होने पे गुडविल की वैल्यू थी धाई लाग तो धाई लाग इंटू वन अपॉन थी करेंगे यह आएगा आपका थी एट जा टून्टी फोर वन केरी थी थी जा नाइन थी थी जा नाइन थी थी जा नाइन थी जा यह उसका आएगा गुडविल में शियर रिटायरिंग पार्टनर था अब आपको मालम है एंट्री का करनी है बचे कौन बचा पीस बचा पीस कैप्टल अकाउंट पीस कैप्टल अकाउंट डेबिट क्यूस कैप्टल अकाउंट डेबिट रिटायर कौन हुआ R capital account ठीक है कैसे करेंगे entry R में तो 8, 3, 3, 3 आ जागा इसके आप 2 इससे कर लोगे क्योंकि तीनों partner का 1 ratio 1 ratio 1 था R सल आ गया तो new garing ratio क्या आ गया 1 ratio 1 यह हो गया हमारा 17 A अब हम देखते हैं question number 17 B 17 B में क्या कह रहा है 17 B में हमारे 3 partner है A, B और C तीनों का ratio है 2 ratio 2 ratio 1 C retire हो रहा है और C के time में goodwill थी 2 लाग रुपे की 2 लाग की यानगी C के share से मैं निकाल हूँ तो यह आएगी 40,000 की उसके बाद goodwill already appear है 1,5 लाग की तो पहले तो मैं यह 1,5 लाग रुपे बाट दे रहा हूँ तीनों पार्ट है A, capital account debit B, capital account debit C, capital account debit to goodwill केतना था? 1,5 लाग रुपे 1,5 लाग को 2 ratio 2 ratio 1 में बाटूँगा तो यह आएगा यहां कर लेता हूँ मैं solve 1,5 लाग इंटो 2 अपोन 5 60,000 60,000 और 30,000 आएगा यह तो goodwill already यह पर भढ़ गई अब retire हो रहा है C तो बचे कौन? 2 बचे तो A is capital account debit B is capital account debit 2, C is capital account कितनी थी goodwill? 40,000 अब देखो A, B और C तीन पार्टनर थे ratio था 2 ratio 2 ratio 1 अब अगर C चला गया तो बचा क्या? 2 ratio 2 यानि कि मैंसे बरावर भी लिख सकता हूँ 1 ratio 1 यानि कि 40,000 को आप कैसे बाटोगे B 1000 A में और B 1000 B में यह हो गया आपका question number 17 B अब देखते हैं question number 18 question number 18 A यह वाला ठीक है? question number 18 में आपके 3 पार्टनर है A, B और C ratio है तीनों का ratio दे रखा है 3 ratio 4 ratio 2 goodwill जो firm की दे रखी है वो दे रखी है 1,62,000 और कोई goodwill नहीं दे रखी तो यही बाटी जाएगी A और C ने decide कि future में जो profit है रहेंगे वो इससाब से लेंगे यानि कि आपको old ratio भी दे रखा है और new ratio भी दे रखा है गेनिंग ratio का formula आपको पता ही है यह new है गेनिंग ratio formula new minus old तो यह का new 5 upon 8 और एका old ता यह हो गया चार और तीन साथ दो 9 3 upon 9 इसका LC हम लेंगे 72 आएगा चीका ना इसको मैं solve करता हूँ 9 5 जा 45 8 3 जा 24 यह आएगा 21 upon 72 ऐसे ही C का निकालता हूँ तो C का नया ratio 3 upon 8 है और पुराना कितना था 2 upon 9 LC हम लोगा 72 आएगा 8 9 जा और 9 3 जा 27 माइनस 8 2 जा 16 यह आपका आएगा 11 upon 72 यानि कि इसका gaining ratio कितना आगया 21 ratio 11 ठीक है ना अब गुडविल आपकी 1,62,000 की थी और रिटायर कॉन हुआ है जायर सी बात है B हुआ है तो आप B को बाट दोगे ठीक है 4 upon 9 करके आप इसका share निकाल लोगे ये कैसे पहले तो 3 से काट के देख लो 3 3 जा 9 3 5 जा 15 4 जा 12 1 2 3 फिर दोबार 3 से 3 बंज़ थी 3 बंज़ थी 2 carry 3 8 24 1 2 3 18 इंटू 4 72 जार आ गया B का good will में share तो entry क्या पास होगी A's capital account debit C's capital account debit 2 B's capital account amount किता आएगा 72 जार इस 72 जार को आप किस ratio में बाट लोगे 72 जार को 21 ratio 11 में बाट लोगे 21 के साफ से A में 11 के साफ से P देखते हैं 18 B काफी अच्छा कोश्चन है तो जरा अच्छे से देखिएगा है ना अच्छा लगा मुझे लगा रहा है कोश्चन काफी सही है 18 B में क्या कह रहा है कि 3 partner है P, R और S ratio है 4 upon 8 P का 3 upon 8 R का और 1 upon 8 S का कोश्चन में कह रहा है कि अगर किसी भी partner की death होती है तो जो उसका goodwill में share आएगा उसका half लिया जाएगा clear है किसी भी partner की death होती है तो जो उसका profit मतलब profit में इसे जो आएगा goodwill का share वो half लिया जाएगा कोश्चन में आपको 4 साल का profit दे रखा है पहली साल जो आपको profit हुआ एक लाग बीस अजार का दूसरी साल हुआ आपको 60,000 का तीसरी साल आपको loss हुआ 20,000 का और चोती साल आपको profit हुआ 80,000 का इसको मैं calculate करूँगा तो आपका आएगा total 2,40,000 का profit और death हुई है R की तो R का share किता था 3 upon 8 दो लाग चालिसर इंटू 3 upon 8 करोगे तो आपका आएगा 90,000 और क्योंकि question मैं कहा गया है कि कितना लिया जाएगा 1 and aft यानि की 45 यार गुटविल में share लिया जाएगा ज़रा मैं answer दिखा दूँ R का गुटविल में share कितना आ रहा है पेहंता ले से जाएगा अब बात आगे gaining ratio की तो इनका जो नया ratio है partners का वो दे रखा है P और S का 3 ratio 2 तो ज़रा मैं gaining ratio निकाल दूँ P का नया ratio 3 upon 5 और P का पुराना ratio था 4 upon 8 LC हम लोगा तो 40 आएगा 8 3 जा 24 minus 5 4 जा 20 यानि कि इसका आएगा 4 upon 40 P का S का नया है 2 upon 5 और पुराना था 1 upon 8 इसका भी LC हम 40 आएगा 5 जा 16 minus 85 बन जा 5 या आगा 11 upon 40 यानि कि इनका gaining ratio किता आगा 4 ratio 11 यह भी देखने ज़रा आप आप answer में 4 ratio 11 एव एंट्री आपको मालू में क्या करनी है दो पार्टनर बच्चे हैं क्या होगे एंट्री P's Capital Account Debit और कौन है S Capital Account Debit किसकी death हो गई R की R Capital Account कितनी आए थी 45,000 45,000 को आप लोग 4 ratio और 11 ratio बाट रहे 45,000 into 4 divide by 15 करोगे तो यह आप का एगा मैं आपके करके भी देख ले रहा हूँ 45,000 into 4 divided by 15 तो यह आएगा 12,000 तो यहाँ आएगा और remaining 33,000 यह आगया ठीक है ना यह आपका आपका कोशन नमबर 18 B कोशन नमबर 19 और देखते हैं वीटा कोशन नमबर 19 कोशन नमबर 19 आपका यह वाला है कोशन नमबर 19 19 में आपके 4 पार्टनर है कोशन नमबर 19 में आपके 4 पार्टनर है A, B, C और D चारों का रेशियो 2, रेशियो 2, रेशियो 1, रेशियो 1 कोशन में A और C रिटायर हो गए हैं और गुडविल यह रखी है 90,000 ठीक है B और D ने रिसाइट किया कि future का रेशियो 5, रेशियो 3 में लेगे तो पहले तो मैं गेरिंग रेशियो निकाल लूँ B का पुराना रेशियो ने रेशियो है 5, 8 और पुराना था 2, 4, 5 है 2, 6 इसको जड़ा मैं LCM ले लेता हूं 8 और 6 का 2, 4 जा 8, 3 फिर अगें 2, 3 फिर अगें 2 और 3, 2, 2 या 4, 2 या 8, 3 जा 24 तो 3, 5 जा 15, माइनस 4, 2 जा 8, यह आया 7 उपॉन 24, B का D का निकालता हूं, D का नया है 3 अपॉन 8 और पुराना था 1 अपॉन 6, LCM 48 ही आएगा 6, 3018, sorry यहा 24 आएगा 3, 309 और 4 बंजा यह आएगा आपका 5 अपॉन 24 यानि इनका रेशियो आएगा 7 रेशियो 5 । अब एंटरी आपको मालब है क्या होगी कौन कौन बचा आया है, B कैपिटल अकाउंट डेविट और D कैपिटल अकाउंट डेविट कौन किसकी डिटार हुआ है A हुआ है A's Capital Account और 2C's Capital Account Amount कैसे निकलेगा Goodwill थी 90,000 की और A का शर्किता था 2 upon 6 याने की 1 upon 3 लिख सकता हूँ मैं तो यह आजागा 30,000 A का और C का आजागा 15,000 याने की A का 30,000 और C का 15,000 तो 30,000 और 15,000 45,000 को आप लोग 7 ratio 12 में बाट देना तो 7 के साब से जवागा वो B में और 5 के साब से जवाएगा वो D में ठीक है तो students आज की वीडियो में इतना ही आज हमने question number 17A 17B, 18A 18B और question number 19 कर लिए अगली वीडियो में हम question करें question number 20 से ठीक है ना